क्वेश्चन नंबर सात सौ तेईस देखेंगे कि इन चित्रों में स्वप्न और यथार्थ को दिखाया गया है। राइट आंसर होगा ऑप्शन बी अति यथार्थवादी। ये क्वेश्चन आपसे पिछली क्लास में पूछा गया था और सभी ने, जिन लोगों ने भी आंसर दिया था सभी का आंसर बिल्कुल सही है। हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Shivani art classes की आज की क्लास में। और आज रहेगी आर्ट रिवीजन क्लास अड़तालीस। इसके पहले के सभी वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएंगे, साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दिया जाता है और वीडियो के एंड में भी प्लेलिस्ट आपको दी जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। जिन्होंने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। बिल्कुल निःशुल्क फ्री में आपको ये क्लासेस दी जाती है, जहाँ पे आपसे कोई फीस नहीं ली जाती है। शायद इसीलिए आप इसका कम महत्व करते हैं, क्योंकि कहते हैं ना फ्री में मिलने वाली चीज़ों को लोग कम आंकते हैं, यानी कि उसको महत्व ही नहीं देते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जो चीज़ें आपको पेड कोर्सेज में मिलती हैं वही क्वेश्चन आपको फ्री में कराए जा रहे हैं। और मेरा इतना पक्का वादा है, अगर आप हमारे चैनल पे जितने भी वीडियोज़ हैं उनको आप तैयार करते हैं और साथ में सेल्फ स्टडी करते हैं तो सिलेक्शन आपका कोई नहीं रोक सकता। अगर आप U P T G T P G T art की प्रिपरेशन कर रहे हैं, अगर आप K V S art education की तैयारी करना चाहते हैं तो भी ये सभी वीडियोज़ आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। तो प्लीज़ अपने पैसे को फालतू वेस्ट करने से अच्छा है कि जहाँ पर हमको फ्री में मिलता है हम अपना समय दें, छः से सात घंटे पढ़ाई करें और सेल्फ स्टडी करें, अपनी नोट्स बनाएं और साथ में इन वीडियोस को देखें, क्वेश्चन को बार बार सुनें, आंसर आपको अपने आप ही दिमाग में ऐसे सेट हो जाएंगे कि एग्जाम में क्वेश्चन देखते ही आंसर आप कर पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर है आपके सामने सात सौ पच्चीस और सभी लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करेंगे एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे सात सौ पच्चीस, दृष्टि सांतत्व नामक चित्र के चित्रकार कौन है? दृष्टि सांतत्व नामक चित्र के चित्रकार कौन है? ऑप्शन देखिएगा, Odilo Rendo, Salvador Dali, Max Ernst, Joan Miro. Joan Miro यानी कि जॉन मीरो भी होते हैं। राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा आपका option B, Salvador Dali. Salvador Dali जो थे इनका जन्म उन्नीस सौ चार ईस्वी में, ठीक है, बार्सिलोना स्पेन में हुआ था। और डाली अतियथार्थवादियों में सर्वाधिक फेमस कलाकार रहे हैं। साथ में डाली ने कला सृजन में फ्रायड के अध्ययन से ही स्वप्न व काल्पनिकता को पहचाना और चित्रों के माध्यम को उसको अभिव्यक्त किया। एक कमेंट्स था आपका कि अभिव्यंजनावाद, तो अभिव्यंजनावाद की इंग्लिश में जो होता है एक्सप्रेशनिज्म होता है और ये एक आधुनिकतावादी आंदोलन था जो कि बीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में जर्मनी से प्रारंभ हुआ था, ठीक है। अभिव्यंजनावाद पहले जो था यह काव्य, पोएट्री और चित्रकला के क्षेत्र में आया था। इस सिद्धांत का प्रतिपादन इटली के विचारक थे बेनेदेत्तो क्रोचे, उन्होंने किया था। याद रखेंगे, अभिव्यंजनावाद का प्रतिपादन कौन किया था? इटली के विचारक बेनेदेत्तो क्रोचे ने किया था।
क्रोचे के अनुसार अंतःप्रज्ञा के क्षणों में आत्मा की सहजानुभूति ही अभिव्यंजना होती है। तो चलिए अपने क्वेश्चन पर आ जाते हैं। और दृष्टि सांतत्व नामक चित्र के चित्रकार कौन है? सल्वाडोर डाली। सल्वाडोर डाली के फेमस चित्र हैं जो कि एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं, तो याद रखिएगा। जलता हुआ जिराफ, ठीक है, जलता हुआ जिराफ, पिघलती घड़ियां, गृह युद्ध की पूर्व सूचना, ईशा का क्रूसारोपण। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले। क्वेश्चन है सात सौ छब्बीस, किस वाद के कलाकारों ने उनकी कला प्रदर्शनी में दर्शकों को कलाकृति को तोड़ने और फोड़ने की अनुमति प्रदान की थी? ऑप्शन है भविष्यवाद, अतियथार्थवाद, दादावाद, अभिव्यंजनावाद, जो कि अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किया अभिव्यंजनावाद, ठीक है। तो देखेंगे सात सौ छब्बीस का जो राइट आंसर होगा, यहाँ पर क्वेश्चन को एक बार फिर से देखेंगे। किस वाद के कलाकारों ने उनकी कला प्रदर्शनी में दर्शकों को कलाकृति को तोड़ने और फोड़ने की अनुमति प्रदान की थी? राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा दादावाद, ठीक है। दादावाद जो था इसकी जो प्रथम बैठक थी ह्यूगो वाल में चौदह फरवरी उन्नीस सौ सोलह ईस्वी को हुई और इसका प्रथम घोषणा पत्र तैयार कर सुनाया गया था, ठीक है। दादावाद का जन्म उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में ज्यूरिख यानी स्विट्जरलैंड के काबोर बोलतेरे में हुआ था। दादावाद के जो प्रणेता व मुख्य कलाकार थे कौन थे? मार्शल धुनशा, याद रखेंगे मार्शल धुनशा। और दादावाद के जो अन्य कलाकार हैं जैसे कि पिकाबिया व मार्क एंसर्ट थे। साथ ही इसका जो चरमोत्कर्ष समय था उन्नीस सौ बीस ईस्वी में था और इस कला आंदोलन का पतन उन्नीस सौ बाईस में हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर देखेंगे सात सौ सत्ताईस, भांड का महोत्सव नामक चित्र के चित्रकार कौन है? भांड का महोत्सव नामक चित्र के चित्रकार कौन है? Max Ernst, Joan Miro, Marc Chagall, Henri Rousseau. Answer आप लोग भी करते रहिएगा, ठीक है। मैं लाइव सेशन नहीं कर पा रही हूँ, इसीलिए मैं प्रीमियर वीडियो कर देती हूँ, जिससे क्या होगा आप लाइव आंसर भी कर सकते हैं। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी हान मीरो। अति यथार्थवादी कलाकार रहे हैं हान मीरो कहिए या फिर जान मीरो कहीं कहीं लिखा रहता है। तो ये एक चित्रकार, मूर्तिकार और कुम्हार थे। इनका जन्म बीस अप्रैल अठारह सौ तिरानवे ईस्वी को बार्सिलोना स्पेन में हुआ था। साथ ही इनके जो प्रमुख चित्र हैं भांड का महोत्सव उन्नीस सौ चौबीस का है, चांद को देखकर भौंकता कुत्ता, चांदनी रात में स्त्रियां व पक्षी, सूर्य के सामने कुत्ता व आकृतियां। तो ये कुछ इनके फेमस चित्र हैं जो आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
क्वेश्चन है सात सौ अट्ठाईस देखेंगे। अभिकथन है अति यथार्थवादी चित्रकारी अतर्कपूर्ण क्षेत्र तथा कल्पना की दुनिया से निकाले तत्वों से संगठित होती है। तर्क है क्योंकि अति यथार्थवाद अक्सर अचेतन मानस में दबी हुई इच्छाओं को प्रस्फोटन था। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं। ए सही है परंतु आर गलत है, ऑप्शन बी ए गलत परंतु आर सही है, ऑप्शन सी है ए और आर दोनों सही हैं, ऑप्शन डी है ए और आर दोनों गलत हैं। तो देखेंगे यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, ए और आर दोनों ही यहाँ पर बिल्कुल सही है। Right answer C. Next question, question है सात सौ उनतीस, किसने उन्नीस सौ बीस के दशक के मध्य सोलराइजेशन सोलराइजेशन को फोटोग्राफिक तकनीक के साथ प्रयोग किया है? Man Ray, Louis Daguerre, W Henry Fox Talbot, John Henrik Schulz. तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मान रे। ठीक है, उन्नीस सौ बीस के दशक में सोलराइजेशन को फोटोग्राफिक तकनीक के साथ मान रे ने छापा चित्रण छपाई में प्रयोग करके प्रभावशाली अति यथार्थवादी कृतियाँ बनाई थी। ठीक है, और नई छापा चित्रण का आविष्कार रेयोग्राफी नाम से किया। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा option A Man Ray. Next question देखेंगे। क्वेश्चन है सात सौ तीस, फ्रोताज पद्धति का आविष्कार किसने किया? फ्रोताज पद्धति इसका आविष्कार किसने किया था? Salvador Dali, Max Ernst, Yves Tanguy, Cezanne. तो याद रखेंगे फ्रोताज पद्धति का जो आविष्कारक है मार्क्स एंसर्ट ने किया था। प्रथम उन्होंने लकड़ी के फर्श पर कागज रखे फ्रोताज कृतियाँ बनाई हैं। राइट आंसर हो जाएगा option B Max Ernst. Next question, question है सात सौ इकतीस, सल्वाडोर डाली का जन्म कहाँ हुआ था? Zurich, Berlin, Orna, Barcelona. Salvador Dali का जन्म कहाँ हुआ था? राइट आंसर होगा ऑप्शन डी बार्सिलोना में। ठीक है, सल्वाडोर डाली का जन्म उन्नीस सौ उन्नीस सौ चार में बार्सिलोना में हुआ था। ठीक है, और इनके फेमस चित्र मैंने कई बार बताया, जलता हुआ जिराफ है ना, और गृह युद्ध की पूर्व सूचना, ईसा का क्रूसारोपण, ये सभी सल्वाडोर डाली के चित्र हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है सात सौ बत्तीस, ब्रह्मचारियों से विवश ब्रह्मचारियों से विवस्त्र की गई वधू, ठीक है, किस कलाकार की कृति है? ब्रह्मचारियों से विवस्त्र की गई वधू किस कलाकार की कृति है? ऑप्शन है पिकाबिया, धुनशाह, एलग्रेको, जॉन डेविस। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मार्शल धुनशाह।
ठीक है, ब्रह्मचारियों से विवस्त्र की गई वधू ये किसकी कृति है? धुनशा की कृति है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है, जलता हुआ जिराफ किस कला आंदोलन से संबंधित है? अब आप लोगों को अगर पता है कि जलता हुआ जिराफ किसकी किसका चित्र है तो ये आप आसानी से क्वेश्चन कर पाएंगे। ऑप्शन देखिए, भविष्यवाद, फाववाद, अतियथार्थवाद, घनवाद। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अति यथार्थवाद। जलता हुआ जिराफ किसका चित्र है? अभी हमने बताया, तो ये सल्वाडोर डाली का है और सल्वाडोर डाली जो है ये अति यथार्थवादी चित्रकार रहे हैं। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, अति यथार्थवाद। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है सात सौ चौंतीस, मन की किस क्रिया पर अति यथार्थवादी चितेरे निर्भर रहते हैं? अवचेतन, अचेतन, अहम, चेतन। राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? मन की किस क्रिया पर अति यथार्थवादी चितेरे निर्भर रहते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए अवचेतन। यथा अति यथार्थवादी जो कलाकार रहे हैं, अति यथार्थवादी जो कलाकार रहे हैं मन की अवचेतन क्रिया पर निर्भर रहते हैं। ठीक है, राइट आंसर होगा option A. Next question, question है सात सौ पैंतीस, आधुनिक कलाओं का विशुद्ध विद्रोही तेवर कौन सा वाद था? बिंबवाद, दादावाद, अतियथार्थवाद, प्रतीकवाद। आधुनिक कलाओं का विशुद्ध विद्रोही तेवर कौन सा वाद था? राइट आंसर होगा ऑप्शन बी दादावाद। और दादावाद के प्रमुख कलाकार कौन कौन हैं? Marcel Duchamp, Picabia, Hans Arp, Hugo Ball, ये सभी दादावाद के कलाकार रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है सात सौ छत्तीस, किस वाद का नामांकन अनोखे ढंग से किया गया है? भविष्यवाद, जंगलवाद, दादावाद, प्रभाववाद। किस वाद का नामांकन अनोखे ढंग से किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी दादावाद। दादावाद के जनक थे धुनशा तथा पिकाबिया, ये भी आप याद रखिएगा। और दादावाद का जो पहला घोषणा पत्र था ह्यूगो बाल ने तैयार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है सात सौ सैंतीस, अतियथार्थवादी कलाकारों में सर्वाधिक प्रसिद्ध कौन है? मातिस, ब्राक, पिकासो। ठीक है, यहाँ पे विकासो लिखा है तो विकासो नहीं होगा, यहाँ पिकासो होगा।
पिकासो, ठीक है, सल्वाडोर डाली। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सल्वाडोर डाली। अति यथार्थवादी कलाकारों में सर्वाधिक फेमस रहे हैं Salvador Dali. Right answer D. Next question देखेंगे। क्वेश्चन है, अति यथार्थवाद की पृष्ठभूमि में था मनोवैज्ञानिक खोज, सामाजिक क्रांति, राजनैतिक क्रांति या फिर विज्ञान क्रांति। अति यथार्थवाद की पृष्ठभूमि में क्या था? तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा आपका, मनोवैज्ञानिक खोज। ठीक है, अति यथार्थवाद की पृष्ठभूमि मनोवैज्ञानिक खोज थी और अति यथार्थवाद के प्रसिद्ध चित्रकार सल्वाडोर डाली ने फ्रायड के कला अध्ययन से ही स्वप्न की कल्पना तरंगों के कलात्मक महत्व को पहचाना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है, कौन सी कलात्मक अभिव्यक्ति को शैली प्रकाश के मनोविज्ञान से प्रभावित थी? कौन सी कलात्मक अभिव्यक्ति की शैली प्रकाश के मनोवैग मनोविज्ञान से प्रभावित थी? ऑप्शन है अतियथार्थवाद, अमूर्त अभिव्यंजनावाद, अभिव्यंजनावाद, स्वच्छंदतावाद। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अति यथार्थवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है सात सौ चालीस देखेंगे, दादावाद का जन्म किस सन में हुआ था? उन्नीस सौ अठारह में, उन्नीस सौ सत्रह में, उन्नीस सौ बीस में या फिर उन्नीस सौ सोलह में? तो यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी उन्नीस सौ सोलह में। दादावाद का जन्म उन्नीस सौ सोलह में ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है सात सौ इकतालीस, सल्वाडोर डाली के उल्लेखनीय कार्य परसिस्टेंस ऑफ मेमोरी का माध्यम क्या है? कांसा, भित्ति चित्र, जलवर्ण, तैलचित्र। सल्वाडोर डाली के उल्लेखनीय कार्य परसिस्टेंस ऑफ मेमोरी का माध्यम क्या रहा है? राइट आंसर ऑप्शन डी तैलचित्र। The persistence of memory जो था या फिर स्मृति की निरंतरता कह सकते हैं, इसका माध्यम जो था तैल रंग था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है सात सौ बयालीस, पसंदीदा तकनीकों के रूप में कॉलेज और फोटो मोंटेज के साथ कौन से प्रसिद्ध आंदोलन का उद्भव हुआ? पसंदीदा तकनीकों के रूप में कॉलेज और फोटो मोंटेज के साथ कौन से प्रसिद्ध आंदोलन का उद्भव हुआ? ऑप्शन देखिए, दादा, अत्यथार्थवाद, साइकिडोलिया, the still. तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए दादावाद। ठीक है, Next question देखेंगे, यहाँ पर कॉलेज नहीं कोलाज होगा, ठीक है। कोलाज और फोटो मॉन्टेज के साथ कौन से प्रसिद्ध आंदोलन का उद्भव हुआ? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दादावाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है सात सौ तिरालीस, किसने अपनी चित्रकारी को हैंड पेंटेड ड्रीम इमेजेस कहा है? Picasso, Salvador Dali, Joan Miro, Franz Marc. किसने अपनी चित्रकारी को हैंड पेंटेड ड्रीम इमेजेस कहा है? Right answer option B Salvador Dali. Next question, question है सात सौ चौवालीस, मार्क्स एंसर्ट किससे संबंधित हैं? अति यथार्थवाद, भविष्यवाद, आधुनिकतावाद, दादावाद। मार्क्स एंसर्ट जो हैं ये किससे संबंधित हैं? तो याद रखेंगे अति यथार्थवाद। Right answer option A. Next question, question है सात सौ पैंतालीस, किस अति यथार्थवादी चित्रकार ने the wall of the moon भित्ति चित्र पेरिस में यूनेस्को इमारत पर बनाया है? The wall of the moon भित्ति चित्र पेरिस में यूनेस्को इमारत पर किस अति यथार्थवादी चित्रकार ने बनाया है? Joan Miro, Salvador Dali, Rene Magritte, Paul Delvaux. Right answer option A हो जाएगा Joan Miro. The wall of the moon जो ये भित्ति चित्र है पेरिस में स्थित यूनेस्को इमारत पर बना है, तो ये किसके द्वारा बनाया गया है? जॉन मीरो के द्वारा। Right answer option A. Next question, question है सात सौ छियालीस, एंटी आर्ट शब्दावली के निर्माता कौन थे? Tristan Tzara, Jean Arp, Marcel Duchamp, Andre Breton. Anti art शब्दावली के निर्माता कौन थे? याद रखेंगे मार्शल दुंशा, ठीक है। Right answer option C. Next question, question है सात सौ सैंतालीस, रेमंड ड्यूशा विलो की होर्स शीर्षक की मूर्ति किससे बनी है? स्टील, कांसा, ग्रेनाइट, मार्बल। यहाँ पर आपसे माध्यम पूछा जा रहा है। रेमंड ड्यूशा विलो की जो होर्स शीर्षक की मूर्ति है ये किस माध्यम में बनी है? तो याद रखेंगे राइट आंसर ऑप्शन बी कांसा। रेमंड ड्यूशा विलो की होर्स शीर्षक की जो मूर्ति है ये कांस्य की बनी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है चांद को देखकर भौंकता हुआ कुत्ता किस चित्रकार की कृति है? Picasso, M F Husain, Joan Miro, Souza. चांद को देखकर भौंकता हुआ कुत्ता किस चित्रकार की कृति है? याद रखेंगे right answer option C Joan Miro. Next question, क्वेश्चन है सात सौ उनचास, मेल्टिंग वॉच किसकी पेंटिंग है? M F Husain, Salvador Dali, Manet, Picasso. Melting watch यानी कि पिघलती घड़ियाँ, ठीक है, मेल्टिंग वॉच पिघलती घड़ियाँ जिसको कहते हैं, तो ये किसकी पेंटिंग है? राइट आंसर होगा option B Salvador Dali. Next question, question number सात सौ पचास है, प्रसिद्ध चित्र सीढ़ियों से उतरते निर्वस्त्र किसने चित्रित किया? और आज का ये प्रश्न रहेगा आप सभी के लिए, Giorgio de Chirico, Pablo Picasso, Marcel Duchamp, Franz Marc. ठीक है, प्रसिद्ध चित्र सीढ़ियों से उतरते निर्वस्त्र किसने चित्रित किया है? इसका आंसर आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। और ज़्यादा से ज़्यादा लोग वीडियो को जिसको भी अच्छा लगे और लगे कि ये क्वेश्चन हमारे लिए हेल्पफुल है तो वीडियो लाइक कर देंगे और इस वीडियो को आप शेयर ज़रूर कर देंगे। ठीक है, जितने लोग भी देखेंगे एक एक शेयर ज़रूर करेंगे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, Shivani art classes को पास में बने बेल आइकन को प्रेस करेंगे जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल पाएगा। इसके अलावा आप हमारे Telegram channel Shivani art classes से ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पे आपको ये सभी पी डी एफ ज़रूर दी जाएगी। ठीक है, थोड़ा टाइम नहीं मिल पा रहा इसलिए मैं वहाँ पर अभी नहीं डाली हूँ, इसके पहले और पी डी एफ दी गई है तो आप वहाँ से जुड़ जाइए। इसके अलावा आर्ट प्रिपरेशन नाम से हमारा फेसबुक पेज है, वहाँ से भी आप जुड़ जाएंगे, वहाँ पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अपनी तैयारी बेहतर करनी है, ठीक है। सेल्फ स्टडी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। अगर आप सेल्फ स्टडी नहीं करते हैं, अपनी नोट्स स्वयं से नहीं तैयार किए हैं, तो कोई भी चैनल, कोई भी कोचिंग आपको सिलेक्शन नहीं दिला सकती है। पढ़ने के लिए सबसे ज़्यादा टाइम आपको देना है। पाँच से छः घंटे आप एकदम फिक्स कीजिए और इसके साथ आप ये भी देखिए कि उस पाँच से छः घंटे में आपने कितना तैयार किया, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.